सो फ्रेंड्स, इस नेक के डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले हम बुकरम में नेक की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये बुकरम लिया है। तो इस बुकरम में हम सबसे पहले नेक के लिए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हम नेक की विड्थ लेंगे। तो यहाँ पे नेक की जो विड्थ है वो हम तीन इंच रखेंगे और लेंथ हम रखेंगे चार इंच। और इस तरह से हम एक बॉक्स बना लेंगे इस तरह से। अब हम देखिए पूरे टोटल हमें सात इंच पे हम अब मार्किंग करेंगे नीचे की साइड। यहाँ से हमारा नीचे की साइड से एक डिज़ाइन आएगा, तो उसके लिए हमें सात इंच पे मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें एक पैर की जगह छोड़ के नीचे से इस तरह से गोल शेप पे इस तरह से एक डिज़ाइन बना लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन बनाने के बाद अब हमें यहाँ से गोल शेप दे देनी है नेक के लिए। इस तरह से देखिए शेप देने के बाद अब हम बाहर से भी एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इस तरह से देखिए हमें पौना एक इंच पे हम मार्किंग करेंगे और इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए नेक के लिए मैंने ये मार्किंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम अंदर की साइड से इसे कट करेंगे। ये देखिए यहाँ से हमें इसको कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब इस तरह से कट करने के बाद अब हम बाहर वाली मार्किंग से इसको कट करेंगे। तो जी यहाँ पे नेक की कटिंग हमने कर ली है। तो आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट शेप पे हमारी नेक आ, नेक की कटिंग की हमने। अब हम इसको फैब्रिक पे पेस्ट करेंगे। ये देखिए अगर आपका बुकरम पेस्टिंग वाला है तो आप इसको इस तरह से प्रेस लगा के इसको चिपका लेंगे। अगर नहीं है तो यहाँ पर हम इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेंगे।
तो इस तरह से इस पर कच्ची सिलाई लगा लेंगे। तो जी यहाँ पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें बाहर से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक इंच कपड़ा छोड़ के हमें बाकी कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से कट करने के बाद अब हम कपड़े को अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए चारों तरफ से हमें कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो देखिए कपड़ा हमने यहाँ से फोल्ड कर लिया है। अब हम इसको बीच से फोल्ड करेंगे और इसका, इसके सेंटर के लिए मार्किंग करेंगे। देखिए इस तरह से फोल्ड करने के बाद ऊपर से हम एक कट लगा लेंगे और नीचे की तरफ भी हम चौक से मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद अब हम इस पे डिज़ाइनिंग के लिए frill तैयार करेंगे। तो frill के लिए मैंने यहाँ पे दो पट्टी ली है, ये देखिए इस तरह से, जिसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पर ढाई इंच रखी है और लंबाई में मैंने कपड़ा ज़्यादा ही रखा है, क्योंकि इसकी हम जब प्लेट्स डालेंगे, frill तैयार करेंगे तो उसमें कपड़ा हमारा घट जाएगा। तो इस तरह से देखिए हमें बीचों बीच इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है अच्छे से। इस तरह से फोल्ड करने के बाद ऊपर से हम इसको इस तरह से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली। अब इसको इस तरह से हम सुल्टा करेंगे और अच्छे से इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम frill बनाना तैयार करेंगे। तो इस, इस तरह से हमें प्लेट्स डाल लेनी है। ये देखिए एकदम इक्वल प्लेट हमें यहाँ पर डालनी है।
तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर frill तैयार कर ली है, दोनों frill मैंने यहाँ पर तैयार कर ली है। और यहाँ से मैंने देखिए अंदर से इस पर इंटरलॉक भी कर लिया है ताकि ये परफेक्ट हमारा बन के एकदम तैयार हो जाए। और तो अब हम इसको नेक पे अटैच करेंगे। तो इस तरह से हमें एक साइड से पहले frill को लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से हमें एक पैर छोड़ के इसको अटैच करके ये देखिए इस तरह से अटैच करेंगे। और frill आपको जितना भी frill की चौड़ाई आपको जितनी भी रखनी है उस हिसाब से आप उसको अंदर की तरफ दबाएंगे। ये देखिए जितना आप रखना चाहो उतना आप इसको अंदर की तरफ रख सकते हो। इस तरह रखने के बाद हम इसको इस पे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम एक्स्ट्रा frill को कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने frill को अटैच कर लिया है। अब हम दूसरी साइड से frill को अटैच करेंगे। तो सेम उसी तरह हमें frill को अटैच कर लेना है और इस पर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से अटैच करने के बाद हम एक्स्ट्रा frill को कट कर लेंगे। ये देखिए तो दोनों तरफ मैंने इसको अटैच कर लिया है। अब हम इसको कुर्ती में अटैच करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले कुर्ती को बीच से फोल्ड करेंगे और इस पे भी हम बीच सेंटर पे एक कट का निशान लगाएंगे ताकि नेक को अटैच करने में आसानी हो। अब हम कुर्ती को उल्टी तरफ रख के इस तरह से दोनों कट्स को हमें आपस में मिला के ये देखिए नेक को इसके ऊपर रख लेना है और बीच में हम इस पर एक कच्ची सिलाई लगाएंगे ताकि नेक हमारा अच्छे से इस पर अटैच हो जाए। ये देखिए यहाँ पर कच्ची सिलाई हमने लगा ली। अब हम साइड से इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे।
तो देखिए सिलाई हमने लगा ली है। अब हम अंदर के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से कट करने के बाद अब हम यहाँ पर अंदर से कट्स लगा लेंगे। तो यहाँ पर कट्स भी हमने लगा लिए हैं, ये देखिए। अब हम नेक को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें अंदर की तरफ इसको फोल्ड कर लेना है और यहाँ से हमें देखिए सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से हमें एकदम किनारे किनारे इस पे सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से देखिए सिलाई हमने लगा ली है। अब देखिए हम यहाँ पर बीच पे चाहे तो यहाँ पर बटन भी लगा सकते हैं और चाहे तो इस पर Dori भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर Dori लगाना चाहूँगी। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे Dori पहले से तैयार करके रखी है, तो इसको हम इस तरह से यहाँ पर अटैच कर लेंगे। सो गाइस फाइनली हमारा नेक बन के तैयार हो चुका है। Dori भी मैंने इसमें अटैच कर ली है और आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर नेक हमारे यहाँ पे बन के तैयार हुआ है। तो आप भी इसको बना सकते हो, बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से बनाना मैंने आपको सिखाया है। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.